दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि cyber crime क्या है, hackers कौन होते हैं? तो दोस्तों, वीडियो में आपको ये सब जानने को मिलेगा कि ये सब कौन होते हैं, क्या होते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। cyber crime एक ऐसा प्रकार का क्राइम होता है जिसमें कि कंप्यूटर एक वस्तु होता है और क्राइम हैकिंग, स्पैमिंग का और से एक औजार के हिसाब से इस्तेमाल में लाया जाता है। कोई भी ऑफेंस या क्राइम करने के लिए, जैसे कि इंफॉर्मेशन की चोरी, identity theft, online fraud, hate crimes इत्यादि, इस cyber crime को जो अंजाम देते हैं उन्हें साइबर क्रिमिनल्स कहा जाता है। साइबर क्रिमिनल्स कंप्यूटर और इंटरनेट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं personal information, business, trade secret इत्यादि को एसेस करने के लिए, और साथ ही ये इंटरनेट का भी खतरनाक इस्तेमाल करते हैं कई मैलिशियस काम को करने के लिए। इस काम के लिए वो कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं। क्रिमिनल्स जो इन इलीगल एक्टिविटीज़ को करते हैं उन्हें कई लोग hackers या क्रैकर्स भी कहते हैं। cyber crime को बहुत लोग कंप्यूटर क्राइम भी कहते हैं। इस cyber crime के कुछ कॉमन टाइप्स हैं online bank information theft, identity theft, online predatory crimes और अनऑथराइज्ड कंप्यूटर एक्सेस इत्यादि। इसके अलावा ये साइबर क्राइम्स यदि बड़ा रूप ले जाए तब उसे साइबर टेररिज्म कहा जाता है और यह सच में बड़ा गंभीर विषय है। तो चलिए दोस्तों, जानते कि हैकिंग क्या है। इस प्रकार के क्राइम में hackers अक्सर रेस्ट्रिक्टेड एरिया में घुसकर दूसरों के पर्सनल और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं। उनके बिना अनुमति के ही ये रेस्ट्रिक्टेड एरिया किसी का पर्सनल कंप्यूटर्स हो सकता है या कोई ऑनलाइन अकाउंट। हैकिंग या क्रैकिंग बहुत ही अलग होता है एथिकल हैकिंग से, जहां की ऑर्गेनाइजेशन एथिकल hackers को अपॉइंट करते हैं उनके वेबसाइट की सिक्योरिटी को चेक करने के लिए। वही हैकिंग में ये क्रिमिनल बिना ऑथोराइजेशन के ही कई कई वैरायटी के सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल का किसी के भी कंप्यूटर में घुस जाते हैं और यहाँ तक कि इसमें कंप्यूटर ओनर को ये पता तक नहीं चलता है कि उसके भी इंफॉर्मेशन को कोई हैकर रिमोटली एसेस कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि hackers है कौन, ये क्या करते हैं। इंटरनेट यूज़र्स के लिए ये टर्म cyber crime बहुत ही जाना सुना नाम है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये cyber crime क्या है और साइबर अपराध के प्रकार। जब इंटरनेट को डेवलप किया गया तब शायद ही इसके निर्माणकर्ताओं को ये पता होगा कि इस इंटरनेट का गलत इस्तेमाल भी किया जा सकता है, जैसे कि क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के लिए इस इंटरनेट या साइबर स्पेस में जो भी क्राइम होते हैं उन्हें cyber crime कहा जाता है। इसके एनोनिमस नेचर के कारण ही क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की शुरुआत होती है और ऐसे लोग जिनका थोड़ा ज़्यादा इंटेलिजेंस है वो इंटरनेट का गलत इस्तेमाल करते हैं। cyber crime की फील्ड दिन ब दिन इमर्ज होती जा रही है और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के कई नए फॉर्म साइबर स्पेस में दिखाई पड़ रहे हैं। ऐसे में प्रत्येक इंटरनेट यूज़र्स को इन साइबर क्राइम्स के विषय में जानकारी रखना अति आवश्यक है, क्योंकि वो कहते हैं ना कि जानकारी में ही समझदारी है। माना कि इंटरनेट का लोगों को जोड़ने में बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन इसके साथ कई यूज़र cyber crime जैसे कि हैकिंग, थेफ्ट, आइडेंटिटी थेफ्ट और मैलिशियस सॉफ्टवेयर का शिकार बन रहे हैं। इसलिए इन सब से बचने के लिए आपको और आपके data या इंफॉर्मेशन को सिक्योर करना सबसे ज़रूरी है। तो दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो प्लीज़ बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।